Welcome to exam time. आज है 13 अप्रैल 2020 और 13 अप्रैल 2020 से करंट अफेयर्स के जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं वो सभी आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और इस वीडियो की pdf लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, तो आप वहां से उसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा ये टॉपिक। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने कोविड नाइन्टीन से बचाव हेतु सार्वजनिक स्थानों पर धुआं रहित या चबाने वाले तंबाकू उत्पादकों के सेवन पर और थूकने पर प्रतिबंध लगा दिया है? यानी कोई भी हो, चाहे वो धुआं रहित हो अथवा चबाने वाले तंबाकू हो, उन्हें ना ही सेवन करना है ना ही थूकना है। तो इन पर प्रतिबंध, प्रतिबंध लगा दिया किसके द्वारा? तो आंध्र प्रदेश सरकार के द्वारा। तो अब यहाँ से बात आई आंध्र प्रदेश की, तो आंध्र प्रदेश से जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं वो सभी डिस्कस करते हैं। जैसे कि आंध्र प्रदेश की कैपिटल कहाँ है? तो अमरावती और हैदराबाद। इसमें आपको ये बात याद रखना है कि अमरावती जो है वो वास्तविक कैपिटल है और हैदराबाद जो है वो कानूनी कैपिटल है। आंध्र प्रदेश के सीएम कौन है? तो आंध्र प्रदेश के सीएम हैं Y S Jaganmohan Reddy, Y S Jaganmohan Reddy. यहाँ के गवर्नर कौन है? यहाँ के गवर्नर हैं विश्वभूषण हरिचंद्रन, विश्वभूषण हरिचंद्रन। तो इतने क्वेश्चन यहाँ से बन सकते थे। इसके बाद हम लोग आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, कोरोना वायरस से हॉलीवुड एक्टर और कॉमेडियन टिम ब्रुक टेलर का निधन हो गया है, यह किस देश से थे? तो ये टिम ब्रुक टेलर एक हॉलीवुड एक्टर थे और प्रसिद्ध कॉमेडियन थे। इनका अभी हाल ही में निधन हो गया है। ये कहाँ से थे? ये थे इंग्लैंड से। ये हैं हॉलीवुड एक्टर और कॉमेडियन टिम ब्रुक टेलर, जिनका कि हाल ही में अभी निधन हो गया है। अब यहाँ पे बात आई इंग्लैंड की, तो इंग्लैंड से क्या-क्या क्वेश्चन बन सकते हैं। इंग्लैंड से जैसे कि इंग्लैंड की कैपिटल कहाँ है? इंग्लैंड की कैपिटल है लंदन। कहाँ है? लंदन। इंग्लैंड के पीएम कौन है? Boris Johnson, Boris Johnson. और अभी जो है कोरोना का इलाज करवा कर डिस्चार्ज हो गए हैं आज के डेट में। इन्हें जो है कोरोना संक्रमित पाया गया था और इनका इलाज अभी चल रहा था और इन्हें डिस्चार्ज भी कर दिया गया है। इसके बाद आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने किस वेब पोर्टल को लॉन्च किया है? इसका सही जवाब है युक्ति। युक्ति वेब पोर्टल लॉन्च किया गया है रमेश पोखरियाल निशंक के द्वारा, जो कि केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री हैं। कें-, अ, मानव संसाधन विकास मंत्री यानी कि M H D, M H R D minister, M H R D minister. तो इन्होंने अभी पोर्टल जो लॉन्च किया उसका नाम क्या है? युक्ति। अब ये पोर्टल क्या है? तो इससे मानव संसाधन विकास मंत्रालय के जो भी प्रयास किए जा रहे हैं उनकी निगरानी की जाएगी। मानव संसाधन, अ, संसाधन विकास मंत्रालय यानी कि एम एच आर डी के द्वारा जो भी प्रयास किए जा रहे हैं उनकी निगरानी की जाएगी। किनके द्वारा? तो युक्ति पोर्टल के द्वारा। अब यहाँ पे बात आई एम एच आर डी के। एम एच आर डी का फुल फॉर्म क्या होता है? Ministry of Human resources development, ministry of human resources development. इसकी स्थापना कब हुई थी? 26 सितंबर 1985, यानी 1985। मुख्यालय कहाँ है? इसका मुख्यालय है नई दिल्ली में। कहाँ है? नई दिल्ली में। और अभी वर्तमान में M H R D minister कौन है? तो रमेश पोखरियाल निशंक है। तो इतने क्वेश्चन यहाँ से बन सकते थे। ये हैं रमेश पोखरियाल निशंक। इसके बाद आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने महाराष्ट्र, पश्चिम बंगाल और उड़ीसा के बाद लॉकडाउन को 30 अप्रैल तक बढ़ाने का निर्णय लिया है? तो अभी महाराष्ट्र, पश्चिम बंगाल और उड़ीसा तथा पंजाब ऐसा पहले ही कर चुकी है। इसके बाद अब तेलंगाना सरकार भी लॉकडाउन को 30 अप्रैल तक बढ़ाने का निर्णय ले चुकी है। तो आई बात तेलंगाना की, तो तेलंगाना की कैपिटल कहाँ है? हैदराबाद। कहाँ है? हैदराबाद। तेलंगाना के सीएम कौन है? तो के चंद्रशेखर राव। के चंद्रशेखर राव ये हैं तेलंगाना के सीएम। इस फोटो में आप देख सकते हैं ये हैं तेलंगाना के सीएम के चंद्रशेखर राव। इसके बाद यहाँ के गवर्नर कौन है? तो गवर्नर है तमिलिसाई सौंदरराजन। तमिलिसाई सौंदरराजन। तो इतने क्वेश्चन यहाँ से बन सकते थे। आते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, किसने ऑटो रिक्शा, टैक्सी, ग्रामीण सेवा, मैक्सी कैब, इको फ्रेंडली सेवा, ई रिक्शा, स्कूल कैब ड्राइवरों को पाँच हजार रुपये की एक बार की वित्तीय मदद देने की शुरुआत की है? तो ये शुरुआत की है दिल्ली सरकार ने। अब बात आई दिल्ली सरकार की, तो दिल्ली से जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं वो आपको याद रखना है। जैसे दिल्ली के सीएम कौन है अभी? अरविंद केजरीवाल। ये हैं दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल। और इन्होंने इस बार टोटल 70 विधानसभा सीटों में से बासठ सीटों पर ज-, जीत जो है हासिल की है। तो इतने क्वेश्चन यहाँ से बन सकते थे। आते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत फीफा की नवीनतम रैंकिंग में किस स्थान पर बरकरार है? तो अभी भारत 108वें स्थान पर बरकरार है। और अब यहाँ पे बात आई फीफा की, तो फीफा का फुल फॉर्म क्या होता है? Federation international de football association. Federation international de football association, ये होता है फीफा का फुल फॉर्म। अब यहाँ पे आपको याद क्या रखना है, जो कि बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है और इनसे क्वेश्चन बनने की संभावना है, तो आप ध्यान से सुनिए और इन्हें याद रखिएगा। न, ये जो, ये जो नवीनतम रैंकिंग जारी की गई है, ये नवीनतम रैंकिंग में प्रथम स्थान पर कौन है? तो प्रथम स्थान पर है बेल्जियम। दूसरे स्थान पर कौन है? दूसरे स्थान पर है फ्रांस। तीसरे स्थान पर कौन है? तीसरे स्थान पर है ब्राजील। चौथे स्थान पर कौन है? चौथे स्थान पर है इंग्लैंड। एक बार फिर से, प्रथम स्थान पर बेल्जियम, दूसरे स्थान पर फ्रांस, तीसरे स्थान पर ब्राजील, चौथे स्थान पर इंग्लैंड। तो ये है फीफा की नवीनतम रैंकिंग। और इसमें भारत का क्या स्थान है? भारत का स्थान है एक सौ आठवां।
एक सौ आठवां, जो कि बरकरार है। इसके बाद बात आई फीफा की। तो फीफा की स्थापना कब हुई थी ये पूछा जाता है कभी-कभी। तो 21 मई 1904 को, 21 मई 1904 को फीफा की स्थापना हुई। इसके अध्यक्ष कौन है? तो ज्ञानी इन्फेंटिनो, ज्ञानी इन्फेंटिनो। मुख्यालय कहाँ है फीफा का? तो फीफा का मुख्यालय है ज्यूरिक, जो कि कहाँ है? स्विट्जरलैंड में। ज्यूरिक जो कि कहाँ है? स्विट्जरलैंड में। तो इतने क्वेश्चन यहाँ से बन सकते थे। इसके बाद आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो अगला क्वेश्चन है, किस बैंक ने बैंक ग्राहकों से ग्राहकों से डिजिटल भुगतान मोड अपनाने का आग्रह करते हुए ट्विटर अभियान शुरू किया है? तो इसका सही जवाब है आरबीआई यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। इन्होंने अभी डिजिटल भुगतान मोड अपनाने के लिए ट्विटर अभियान शुरू किया है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने। और अब ये ट्विटर अभियान शुरू क्यों किया गया है, डिजिटल भुगतान मोड अपनाने का आग्रह क्यों किया गया है? तो इसका कारण है कोरोना वायरस। तो ये कोरोना कोरोना वायरस के मद्देनज़र सोशल डिस्टेंसिंग को बरकरार रखने के लिए, ताकि बैंक में भी भीड़ भाड़ ना हो और सोशल डिस्टेंसिंग बनी रहे, इसके लिए निर्णय लिया गया है। और इस अभियान में डिजिटल लेन देन पर जोर दिया जा रहा है। किस पर? डिजिटल लेन देन पर जोर दिया जा रहा है। और आपको एक बात याद रखना है कि इस अभियान का मुख्य चेहरा किसे बनाया गया है? अमिताभ बच्चन को। अमिताभ बच्चन को इसका मुख्य चेहरा बनाया गया है। अब बात आई यहाँ पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की, आरबीआई की। तो आरबीआई की स्थापना कब हुई है? एक अप्रैल 1935, एक अप्रैल 1935 को। मुख्यालय कहाँ है? मुंबई में। और इसके अध्यक्ष कौन है, जो कि बार बार पूछे जाते हैं? इसके अध्यक्ष हैं शक्तिकांत दास, शक्तिकांत दास। तो इतने क्वेश्चन यहाँ से बन सकते थे। आते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित शांति हीरानंद का निधन हो गया है, वह कौन थी? तो शांति हीरानंद हिंदुस्तानी शास्त्रीय गायिका थी। ये हैं शांति हीरानंद, जिन्हें कि पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। और अब यहाँ पे बात आई पद्म पुरस्कार की, तो इन्हें पद्म पुरस्कार कब दिया गया था? इन्हें पद्म पुरस्कार 2007 में दिया गया था। अब यहाँ पे बात आई पद्म पुरस्कार की शुरुआत कब हुई थी? तो शुरुआत हुई थी 1954 में, उन्नीस सौ चौवन में। और इन्हें कौन देती है? इन्हें भारत सरकार प्रदान करती है। और एक बात जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यह भारत सरकार द्वारा दिए जाने वाला चौथा सर्वोच्च सम्मान है, चौथा सर्वोच्च नागरिक सम्मान इसे कहा जा सकता है।
और ये दिया क्यों जाता है, किस क्षेत्र में दिया जाता है, ये भी आपको याद रखना है। तो यह पुरस्कार कला, शिक्षा, उद्योग, साहित्य, विज्ञान, खेल, चिकित्सा तथा समाज सेवा और जीवन में अगर कोई विशिष्ट योगदान है आपका तो इस हेतु ये पद्मश्री पुरस्कार दिया जाता है। तो इतने क्वेश्चन यहाँ से बन सकते थे। आते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाल ही में किसने कोरोना के मद्देनज़र लॉकडाउन के दौरान घरेलू हिंसा की रिपोर्ट करने के लिए व्हाट्सएप नंबर जारी किया है? तो अभी एनडब्ल्यूसी यानी नेशनल वोमेन कमीशन, इन्होंने एक व्हाट्सएप नंबर जारी किया है। और क्यों जारी किया है? क्योंकि लॉकडाउन के दौरान घरेलू हिंसा अगर हो रही है तो इसमें महिलाओं का सपोर्ट करने के लिए, महिलाओं के लिए ये व्हाट्सएप नंबर जारी किया गया है। ये व्हाट्सएप नंबर कितना है ये आप हमारे स्क्रीन पर देख सकते हैं, seven two one double seven three five three seven two, ये व्हाट्सएप नंबर जारी किया गया है एन डब्ल्यू सी यानी कि नेशनल वोमेन कमीशन के द्वारा। अब यहाँ पे बात आई नेशनल वोमेन कमीशन की, तो नेशनल वोमेन कमीशन की स्थापना कब हुई है? जनवरी 1992 में। और इसका मुख्यालय कहाँ है? तो इसका मुख्यालय है न्यू दिल्ली में। कहाँ है? न्यू दिल्ली में। और इस आयोग की प्रथम महिला प्रमुख कौन थी? तो प्रथम प्रमुख थी कांता पटनायक, कांता पटनायक। तो इतने क्वेश्चन यहाँ से बन सकते थे। आते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, किस बैंक ने डीजी जैन, डीजी जैन बचत खाते और सावधि जमा के लिए सरल डिजिटल बैंकिंग की शुरुआत की है? तो ये शुरुआत की है जन लघु वित्त बैंक के द्वारा, जन लघु वित्त बैंक के द्वारा। अब यहाँ पे आपको जानना क्या है, ये डीजी जैन क्या है? तो डीजी जैन क्या है? एक डिजिटल बैंकिंग प्लेटफॉर्म है। यहाँ ग्राहक, ग्राहक डिजिटल रूप से तुरंत बचत खाता और फिक्स डिपॉजिट खोल सकते हैं। तो यह एक डिजिटल बैंकिंग प्लेटफॉर्म है और यह मात्र तीन चरण की प्रक्रिया, डीजी जैन में खाता खोलने या तो फिर भुगतान करने की मात्र तीन प्रक्रिया है, तीन चरण की प्रक्रिया है, यानी बहुत सिंपल प्रक्रिया है जिसे अपनाकर आ, कोई भी जो है फिक्स डिपॉजिट कर सकता है या तो फिर आ, बचत खाता खोल सकता है। इसके बाद आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में पूर्व क्रिकेटर जैकी डू प्रिज, जैकी डू प्रिज का निधन हो गया है। वह किस देश के खिलाड़ी थे? इसका सही जवाब है दक्षिण अमेरिका, अफ्रीका। तो ये दक्षिण अफ्रीका के खिलाड़ी थे। कौन थे? जैकी डू प्रिज। और इसका क्या हो गया है? अभी हाल ही में निधन हो गया है। अच्छा, ये लेग स्पिनर गेंदबाज थे, आपको याद रखना है, ये लेग लेग स्पिनर गेंदबाज थे और इन्होंने बल्लेबाजी के साथ भी सफलता हासिल की थी। किन्होंने? जैकी डू प्रिज। अब यहाँ पे बात आई दक्षिण अफ्रीका की, तो दक्षिण अफ्रीका की कैपिटल कहाँ है? तो इनकी तीन capital, Cape Town, Pretoria and Bloemfontein. कौन कौन? Cape Town, Pretoria and Bloemfontein. और इसके बाद बात आई कि दक्षिण अफ्रीका की करेंसी क्या है, तो यहाँ की करेंसी है दक्षिण अफ्रीकी रैंड। दक्षिण अफ्रीकी रैंड यहाँ की करेंसी है। इसके बाद यहाँ के राष्ट्रपति कौन है? तो दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति हैं सिरिल रामाफोसा। सिरिल रामाफोसा। तो इतने क्वेश्चन यहाँ से बन सकते थे। आते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, वैश्विक कोरोना वायरस के कारण मृत्यु एक लाख के पार हो गई है, इस मद्देनज़र किसने प्रतिबंध हटाने के खिलाफ चेतावनी जारी की है? तो अभी कोरोना वायरस के मद्देनज़र W H W H O ने चेतावनी जारी की है कि ये जो मृत्यु एक लाख के पार हो गया, अगर अभी प्रतिबंध हटा लिया जाए लॉकडाउन का, तो अभी बहुत यहाँ पर दुनिया को परेशानी में, यानी कि परेशानी झेलना पड़ सकता है। तो ये अभी किसने चेतावनी जारी की है? ये डब्ल्यू एच ओ ने ये चेतावनी जारी की है। अब बात आई डब्ल्यू एच ओ की, तो डब्ल्यू एच ओ का फुल फॉर्म क्या होता है? World Health Organization. World Health Organization. W H O की स्थापना कब हुई है? तो डब्ल्यू एच ओ की स्थापना हुई है सात अप्रैल 1948, सेवन अप्रैल 1948। इसका मुख्यालय कहाँ है? जेनेवा, स्विट्जरलैंड में। डब्ल्यू एच ओ के महानिदेशक कौन है? Tedros Adhanom. Tedros Adhanom, तो ये इसके महानिदेशक हैं। इसके बाद हम लोग आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। सॉरी, यहाँ पे ही आ, इस आ, ये श्रृंखला आज की 13 अप्रैल 2020 आ, के 12 क्वेश्चन को पूरे कर लिए गए हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमारे कमेंट बॉक्स में लिखें, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट नहीं किया तो अभी कर लें, ताकि यहाँ इस चैनल के माध्यम से आप रोज़ाना बेस्ड जो भी करंट अफेयर्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं वो आप तक पहुँचे जल्द से जल्द। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, नेक्स्ट टॉपिक के साथ अगले डे। तब तक के लिए जय हिंद।